अगर अभी तक आपने मिर्च मसाला को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत ही सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल आइकन को टैप कीजिए रोज एक नई रेसिपी के लिए तो मिर्च मसाला में आपका स्वागत है अभまぁ पाशले में अनंडाने जा रहे हैं मैंगो कि अलाकर उसके लिए मैंगो के पल्प लिये हैं तो के देशन के सुराम डूरायो रहन्ग में नीचे मिल जाएगी परिष्विबली आप होमेड ही लेजेख इस वाद ज्यादा अच्छा आता है मैं ने सास में लिया है एक बाउल कंडेंस में के शीकुच में आपको डिफरेंट ब्राइन्स में अवेलेबल है काजू और बदाम को काट लिया है तो आएव बनाना शुरू करते हैं मैंने एक पैन में घी डाला है यह देखिए मैंने इसमें एक टेबल स्पून घी डाला है घी डाले के बाद हम इसमें मैंगो पल्क डाल देंगे दोस्तों यह बहुत इंपोर्टेंट है कि आप ध्यान दे कि आपका मैंगो मीठा होना चाहिए यह मैंने इसमें डाल दिया और हम इसे स्टेयर करेंगे और दो से तीन मिनट तक लोग लेम में पकाएंगे इसे हम कंडिनस्टी स्टेयर करते रहेंगे ताकि यह नीचे जले ना या सटे ना तो हम इसे दो से तीन मिनट तक पका चुका है अब हम लोगों ने और अब हम इसमें डाल देंगे ग्रेटेट पनी यह मैंने होममेट पनी लिया है आप ध्यान दिजेगा मैं फिर से बोल र दो इसमें कंडेंस्ट मिल्डेंगे हम इसे अच्छे से चला देंगे और इसे अच्छे से मिलाएंगे जब तक कि हमारा यह फिकिना हो जाए हम इसे continue stir करते रहेंगे अब ध्यान दीजिएगा फ्लेम आपका लोग फ्लेम में रहे और यह चिपके ना और ना जले भी ना नहीं तो इसका स्वात बदल जाएगा तो यह देखिए हमारा मिक्षर अब तेक होना शुरू हो चुका है कर अब अब इस टेज में ढाल सकते हैं कार्डमम पावडर यानी लाइची पावडर और अब हमारा एक्दम तयार है कि एगदम अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसे ठंडा करेंगे मैंने एक प्लेट लिया है जिसे मैंने घी से ग्रीस कर लिया है और अब हम इसे इस प्लेट में ट्रांसफर कर देंगे और हम इसे अच्छे से दबा कर इसे गोल्ड शेप दे देंगे इसे अच्छे से फैला दीजिए इसके उपर हम चॉप ड्राइफूट्स डाल देते हैं मैंने ड्राइफूट्स से गानिश कर दिया इसे मैंने काजू और आलमेंस लिया है तो अब हमारा यह कलाकंद एकदम तेयार है अब हम इसे ठंडा होने देंगे और ठंडा होने के बाद हम इसे मन चाहे शेप में काट लेंगे तो दोस्तों उमीद है आपको हमारी यह रेसिपी पसंद आई होगी इसे लाइक जरूर कीजिए हमारे चैनल को सब्स्प्राइब कर करना ना भूले और कमेंट सेक्षन में जाकर हमें जरूर बताएं कि आपको यह रेसिपी कैसी लेकि भनेवाद है